Yes sir.
Okay thank you. मैंने रिकॉर्डिंग स्टार्ट कर ली है जी। Let's begin. तो I think आपको दोनों वेक्टर्स की क्रॉस प्रोडक्ट कैसे लेनी है, आई थिंक uh, वो आपको पता चल गई है। इसमें कोई क्वेश्चन है तो बताइए। D into D dash calculate करना uh, ये आपको मैंने बता दिया जी। इसी तरह से बाकी हम जो दो वैल्यूज़ हैं, uh, जैसे यहाँ पर चौथी वैल्यू वन है और उधर भी चौथी वैल्यू वन है, उनको आपस में मल्टीप्लाई करेंगे और फिर फाइनली हम पांचवी वैल्यू ज़ीरो है, दूसरी तरफ भी ज़ीरो है, उनको आपस में मल्टीप्लाई करेंगे और इन इन तमाम टर्म्स का हम एक सम जाहिर है इनको ऐड कर रहे हैं। This is zero, this is zero, this is zero, this is one, this is zero, the total we get is one. तो इस एग्जाम्पल में जो यूँ समझिएगा जो न्यूमरेटर पार्ट है, ठीक है, न्यूमरेटर पार्ट का जो d into D dash है, जो दो वेक्टर्स का क्रॉस प्रोडक्ट है, वो आंसर हमारे पास आ गया है वन। जी अब आप फाइंड कर लेंगे ना ये d into D dash कैसे निकालते हैं।
Yes sir.
Okay, अब नेक्स्ट हमें दो एब्सोल्यूट वैल्यूज चाहिए दोनों उन वेक्टर्स की जिन्हें हमने आपस में क्रॉस मल्टीप्लाई किया है। तो नोट कीजिएगा, फर्स्ट हम d की जो है वो एब्सोल्यूट वैल्यू निकाल रहे हैं और ये एब्सोल्यूट वैल्यू जो है ये इस पूरी टर्म का हमें जो है वो स्क्वायर रूट लेना पड़ता है। और नोट कीजिएगा ये टू वन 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 जीरो क्या है, रिमेंबर ये उस वेक्टर के अंदर ये वाली वैल्यूज हैं, गौर से देखें d में ये वाली वैल्यूज हैं जी इस वेक्टर के अंदर। तो हमने करना क्या है, नोट कीजिएगा, इधर आए, हर एक वैल्यू का हम स्क्वायर लेंगे, जैसे two square plus one square, इनको आपस में ऐड करेंगे, ये देखिए, और जो टोटल इनका निकलेगा उसका हम स्क्वायर रूट ले लेंगे। तो इसका टू का square four plus one five plus one six plus one seven plus zero seven आता है। तो सेवन का जो स्क्वायर रूट है that is two point six four six आएगा जी। ये इस वेक्टर की एब्सोल्यूट वैल्यू है। In a similar fashion, we will calculate the absolute value of the other vector d dash, and uh, again d dash में जो वेक्टर है वो ये नोट कीजिएगा, ये वाला वेक्टर है जी। इस वेक्टर को हम पिक करेंगे और हम इस वेक्टर को यहाँ पर इसके अंदर जितने भी एलिमेंट्स हैं वन बाय वन उनका स्क्वायर लेंगे। तो यहाँ पर जीरोस काफ़ी हैं, ये जीरो है प्लस वन है, ये भी जीरो है, तो स्क्वायर रूट वन आएगा और वन का स्क्वायर रूट वन ही होता है। अब हमारे पास दोनों जो हैं वो वैल्यूज आ चुकी हैं, d into D dash and दोनों वेक्टर्स का जिसे कहते हैं एब्सोल्यूट वैल्यू। अब हम कोसाइन सिमिलैरिटी का मेजर जो है वो अप्लाई कर सकते हैं। वो था कि ये वाली जो वैल्यू आई है, एक मिनट, ये this value divided by the multiplication of these two values okay ये वाली जो दो वैल्यू इनकी आपस में मल्टीप्लिकेशन करेंगे जी। दिस इज द एक्सप्रेशन जो बनेगी और जो आंसर आएगा वो है 0.378 ये है जी इसकी आपस में सिमिलैरिटी दोनों डॉक्यूमेंट्स की 0.378 तो हम नोट करेंगे जो हमारे पास वैल्यू आया करेगी वो ज़ीरो टू वन के दरमियान रहेगी। ओके जी बेटा एनी क्वेश्चंस here अब आपको कोसाइन सिमिलैरिटी फाइंड करनी आ जानी चाहिए।
Yes sir.
ओके, एक क्वेश्चन यहाँ पर है तो अगर मैं आपसे कहूँ कि आप सॉल्व करके बताएँ तो कर लेंगे? ये वाली सिमिलैरिटी अगर हमने चेक करनी है इन दो की। चलिए आपको होमवर्क दे देते हैं।
Yes sir.
अभी लेक्चर में तो हम टाइम नहीं ज़ाया करेंगे इसके ऊपर। तो this is a this is your homework okay इसको कर लीजिएगा ताकि आपको ये कॉन्सेप्ट जो है ये अच्छे तरीके से समझ आ जाए। सारी एग्जाम्पल ऊपर सॉल्व है आपने बिल्कुल वही स्टेप्स रिपीट करने हैं और आपको एक सिमिलैरिटी मेजर जो है इसका भी मिल जाएगा। ओके जी?
Yes.
ऑलराइट
Okay sir.
तो अब हम लेट सपोज बात करते हैं कि आ, दो सेंटेंसेस की और जैसे हमारे पास पहला जो टेक्स्ट है आ, या दो पहले सेंटेंस है वो a rainy day with a cold wind है और सेकंड जो टेक्स्ट टेक्स्ट है या या सेंटेंस समझ लें या कॉर्पस समझ लें a sunny day with blue sky. Now let's take take uh, some text for similarity detection. For example, ये क्वेरी जो है अ कोल्ड डे अब हमने ये चेक करना है अ कोल्ड डे जो है इनमें से किसके ज्यादा करीब है? क्या ये इसके ज्यादा करीब है सिमिलर है या ये इसके ज्यादा सिमिलर है? This is the question that we actually need to answer. कैसे करेंगे? कुछ
Sir उन्हीं स्टेप्स के मुताबिक पहले उनके वेक्टर्स बना के और फिर
ठीक है, वेक्टर्स बनाने से पहले आपको क्या करना है? सबसे पहले क्या करना होगा आपको? पहला स्टेप आपको वोकैबुलरी बनानी होगी।
लाइब्रेरी डॉक्यूमेंट जी सर।
सबसे पहले जी आपने वोकैबुलरी बनानी है। ये भी अगेन एक्सरसाइज है जी, शायद ये सॉल्व हुई हुई है, देख लेते हैं। फिर आप इन तमाम के वेक्टर्स बनाएंगे, तीनों के, ए का, बी का, सी का। देन आप कोसाइन सिमिलैरिटी, कोसाइन सिमिलैरिटी यूं कर लें, सी एस, तीनों की निकालते जाएंगे, ठीक है। अब आपने कोसाइन सिमिलैरिटी कैसे निकालनी है?
कोई आइडिया बताएंगे आप कि यानी इनकी आपस में निकालेंगे, इसकी ए बी सी है ना, तो किस तरह निकालेंगे आप, किसकी किसके साथ निकालेंगे आप? आपने कोसाइन सिमिलैरिटी लेट से ए की निकालनी होगी किसके साथ? सी के साथ। वहां से आपको यह पता चल जाएगा कि इन दोनों की आपस में सिमिलैरिटी कितनी है।
सर।
फिर आप वही काम रिपीट करेंगे बी के साथ, यानी अब नेक्स्ट टाइम आप लेंगे बी को और फिर आप निकालोगे बी की सी के साथ, ठीक है, और वो निकाल देगा आपको, अ, इन दोनों की सिमिलैरिटी। फिर आप चेक करोगे कौन सा नंबर जो है वो बड़ा होगा इनमें से, जो नंबर बड़ा होगा that would be, वो डिसाइड कर देगा जी किसकी सिमिलैरिटी सी के साथ ज्यादा है। बात फॉलो कर रहे हैं बेटा?
जी सर।
जी, तो अगेन ये भी होमवर्क है जी, इसको आपने सॉल्व करना है। ओके, जैसे ये प्रीवियस स्लाइड में याद रखिएगा, ये होमवर्क था आपका। ये जी तमाम लोगों ने कर लेना प्लीज
ठीक है सर।
जी। ओके, नेक्स्ट हमारे पास एक और है, एक और सिमिलैरिटी, कोसाइन सिमिलैरिटी के बाद हम आगे बढ़ते हैं। That is called Jaccard's coefficient. ये भी, अ, बहुत जगह पे यूज होता है, ऑल्दो के, अ, क्वाइट सिंपल, अ, मेजर है ये। तो ये करता क्या है, ये काम कैसे करता है? अगेन ये सारी बातें जो है वो हम सिमिलैरिटी की ही आज करेंगे। A commonly used measure for overlap. Overlap वही होता है कि एक कॉमन चीज जिसे कहते हैं, सिमिलर चीज जिसे कहते हैं, of two sets A and B is the Jaccard coefficient. Jaccard coefficient दरअसल दो सेट्स हों, अगर हमारे पास दो टेक्स्ट, दो कॉर्पस हों, दो सेंटेंसेस हों, दो डॉक्यूमेंट्स हों, उनके अंदर जो उनका ओवरलैप चेक करता है, यानी वो एरिया जो कॉमन है, वो जो चीज़ ये चेक करता है, इसको कहते हैं Jaccard coefficient. Jaccard coefficient of two sets, note कीजिएगा ए कॉमा बी, ये उसको कैलकुलेट करने का फॉर्मूला क्या है? फॉर्मूला ये है, नोट कीजिएगा, हम सबसे पहले इनका इंटरसेक्शन दोनों का लेंगे, गौर से देखिएगा, और डिवाइड कर देंगे यूनियन के साथ। इंटरसेक्शन और यूनियन का तो पता ही होगा ना सबको। इंटरसेक्शन में क्या चीज होती है?
जी। Common element.
Common elements. और, और यूनियन में क्या होता है?
Combine both element.
Exact, ठीक है, यहाँ पर हम ऐड कर रहे होते हैं, वहां पर हम दोनों में से कॉमन चीज निकाल रहे होते हैं।
Sir add.
ओके, यहाँ पर एक चीज आपने याद रखनी है, तो formula is very simple. Jaccard अगर निकालने के लिए कहा जाए आपको, तो आप सबसे पहले दोनों में जो इंटरसेक्शन है या कॉमन है वो वैल्यू फाइंड करेंगे, एंड then आप उसको डिवाइड कर देंगे जो दोनों का यूनियन होगा। तो नोट कीजिएगा, सेम डॉक्यूमेंट का अपने साथ ही अगर आप Jaccard Coefficient लेंगे तो वो वैल्यू वन आएगी। ओके, 100% सिमिलर। तो ये वन रिप्रेजेंट करता है 100% को, याद रखिएगा। ये भी Jaccard Coefficient भी आपको जीरो और वन के दरमियान वैल्यू देता है। तो जाहिर है एक डॉक्यूमेंट का अपने साथ उसकी सिमिलैरिटी 100% होगी तो वो वन होगी।
<clears throat> और अगर किसी में कोई Jaccard Coefficient दो डॉक्यूमेंट्स का जीरो आ जाए, इसका मतलब है कि उनकी जीरो सिमिलैरिटी, कोई भी चीज़ उनमें कॉमन नहीं है, तो जाहिर है उसकी निशानी क्या होगी कि याद रखिएगा कि उसकी बड़ी निशानी ये भी होगी कि दोनों में अगर कोई भी कॉमन एलिमेंट ना होगा तो सीधी सीधी बात है, यहाँ पर अगर आप जीरो प्लेस कर देंगे इधर, उसको आप डिवाइड कर दें लेट्स से किसी भी नंबर पे, तो आंसर क्या आएगा? जीरो आता है,
Zero.
Zero.
ठीक है <coughs> जी, सॉरी अबाउट दैट। तो याद रखिएगा जी, दो डॉक्यूमेंट अगर उनमें कोई एलिमेंट कॉमन नहीं है, कोई वर्ड्स कॉमन नहीं है, जीरो है इंटरसेक्शन, तो उसका Jaccard Coefficient जो है वो जीरो आएगा। A and B don't have to be of the same size, ये भी बड़े मज़ेदार चीज़ है कि आप वेरिएबल लेंथ दो डॉक्यूमेंट्स को भी ले सकते हैं और उस पर भी Jaccard Coefficient अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। ज़रूरी नहीं है कि अगर एक सेंटेंस है या एक डॉक्यूमेंट है उसमें दस वर्ड्स हैं, दूसरे में भी दस होने चाहिए। They could be of any length. Always assign a number, ये नोट कर लिया हमने, बिटवीन जीरो एंड वन। इसका जो भी आंसर आएगा वो जीरो और वन के दरमियान ही आएगा, ठीक है। तो I hope this this was a very simple measure, again आपको समझ आ गई होगी इसकी। जी, कोई क्वेश्चन तो नहीं बेटा इसमें?
No sir.
Alright, let's see an example. तो हमारे पास जी थ्री डॉक्यूमेंट्स हैं। डी वन जो है document one, Jack London travel to Auckland. D two second document जो है Jack London travel to the city of Auckland. Note कीजिएगा दोनों में हमें कुछ कॉमन नजर आ रहे हैं लेकिन कुछ कॉमन नहीं भी हैं। Number three, D three, Jack travel from Auckland to London. इसमें भी कुछ ऐसे वर्ड्स नजर आ रहे हैं दोनों के साथ कॉमन है, ठीक है। अगर हम based on shingles of size two यानी बायग्राम ले लें, ओके, बायग्राम्स को अगर हम नोट जो है वो यूज करें, what are the Jaccard coefficients, और हमने जो Jaccard Coefficient चेक करने नोट कीजिएगा वो है डी वन और डी टू का और डी वन और डी थ्री का। जी, ये एग्जाम्पल यूं चलेगी जी, डी वन और डी टू। नोट कीजिएगा फॉर्मूला क्या था हमारे पास। फॉर्मूला ये है कि डी ए और बी अगर हमने देखने हैं तो पहले हम देखेंगे कॉमन कितने हैं, उनको काउंट कर लेंगे, डिवाइड कर देंगे दोनों के यूनियन के साथ। तो यहाँ पर नोट कीजिएगा डी वन और डी टू, जी डी वन और डी टू में कॉमन क्या है
Jack London travelled to Auckland.
ji? To and Auckland, जी बिल्कुल ठीक है। तो क्या हुआ, आम, D one D two. Okay, ये बाईग्राम लेने हैं जी हमने, सॉरी हमने बाईग्राम्स लेने हैं। बाईग्राम क्या होंगे? पहला बाईग्राम,
Jack and London.
ठीक है, वो हम तो है यूनिग्राम ले रहे हैं, यूनिग्राम तो पांच आ रहे हैं ना। पहला ये होगा, दूसरा जी मैं कलर चेंज करूं
London travelled.
London travelled.
जी Exactly, दूसरा ये होगा दोनों में। तीसरा क्या होगा?
Travel to.
Travel of
Travel to common है, कलर चेंज कर लेते हैं ताकि हमें पता चल जाए। तीन हो गया जी, ये और ये। चौथा क्या है जी उनमें?
To Auckland.
to
To Auckland, नहीं ये कॉमन नहीं है क्योंकि ऊपर है टू ऑकलैंड, नीचे टू कुछ और है, टू the है। मेरी बात फॉलो कर रहे हो? There is no other bigram common. ये गौर से देखें, इसको समझ लें गौर से, क्योंकि अगर आप ये कहते हो तो टू ऑकलैंड है इधर, लेकिन यहाँ टू द है, they are not common, that's it. तो तीन ही बायग्राम्स हैं, नोट कीजिएगा, जो दोनों में कॉमन है। जी बेटा बात फॉलो की है सबने?
Yes sir.
Bigrams and common, but in both document.
जी जी बेटा दिया हुआ है आपको, ये गौर से पढ़ेंगे, ये ये क्वेश्चन गौर से पढ़े ना, जो आपसे क्या पूछा जा रहा है। आपको ये नहीं कहा गया यूनिग्राम लेने हैं आपने, ठीक है, वो गलती नहीं करनी है, आपने क्वेश्चन को गौर से पढ़ना है।
Yes, sir.
तो अगर यहाँ ट्राइग्राम दिए होते तो आप नोट करोगे ट्राइग्राम तो शायद दो कॉमन होते, मुझे लग रहा है, एक दो तीन और हाँ दो कॉमन होते, ठीक है ना।
Yes.
तो बेटा यहाँ पर आपको ये कहा गया है कि based on shingles of size two, यानी टू टू ग्राम्स या बाईग्राम जिसे कहते हैं, तो उसकी फिर आप बताओ कि ये J of D one D two क्या होंगे और जे ऑफ डी वन और डी थ्री भी क्या होंगे। हम अभी बात करें डी वन और डी टू की, तो ये थ्री आ गया जो कॉमन है, ये समझ आ गया आपको?
जी सर, बागी।
ओके, अब मुझे ये बताइएगा, थ्री तो ये कॉमन है, सेकंड हमने क्या करना था, दोनों का क्या लेना है, यूनियन, Union लेना है ना दोनों का।
Union.
अगेन आपने बायग्राम्स का यूनियन लेना है यहाँ पर, मेरी बात फॉलो कर रहे हो? तो अब मुझे ये बताओ कि इसका बायग्राम का यूनियन क्या निकलेगा जी? एक तो तीन तो ये निकल रहे हैं ना, ठीक है जी। चौथा आपने कहा था जी ये निकलेगा, तो चौथा ये हो गया, ठीक है। पांचवा नोट कीजिएगा ये होगा, छठा ये होगा, सातवां ये होगा और आठवां ये होगा। ठीक है, नोट किया जी?
Yes sir.
जी, ये एट बायोग्राम्स होंगे टोटल, यानी इन दोनों सेंटेंसेस को अगर हम जोड़ लें, अगर हम इकट्ठा देख लें तो इसके अंदर एट बायोग्राम्स हैं, तो ये थ्री डिवाइडेड बाय एट होगा। ठीक है, और अगर हम थ्री डिवाइडेड बाय एट को कैलकुलेट करें तो ये निकलेगा zero point three seven five. जी बेटा, एनी क्वेश्चंस हियर इस पॉइंट पर? जी जी बेटा, कोई क्वेश्चन है तो बताएं।
No sir.
No sir.
Okay, अब कोई बता सकता है कि डी वन और डी थ्री का क्या निकलेगा कोफिशिएंट? वो निकल रहा है आपके सामने जीरो है, मगर जीरो कैसे आ गया?
कॉमन बायोग्राम्स नहीं है सर इन दोनों में।
दो गौर से देखें, डी वन और डी थ्री देखना जी हमने। तो डी वन में पहला बायोग्राम, दूसरा, ठीक है, तो तीसरा क्या होगा और चौथा क्या होगा जी, ये है। ठीक है, अब इसी तरीके से आप जब डी थ्री को देखेंगे तो जैक ट्रेवल्ड, जी ये दोनों में कॉमन नहीं है। ट्रेवल्ड फ्रॉम ये भी नहीं है, फ्रॉम ऑकलैंड ये भी नहीं है दोनों में, ऑकलैंड टू ये भी नहीं है, टू लंदन ये भी नहीं है। जब दोनों का इंटरसेक्शन जीरो है
तो zero divided by any number is zero.
जी, तो वो अपने आपको यूनियन करने की वैसे बाय the way ज़रूरत नहीं है। You can simply से कि because के जो हमारे पास जो D one intersection D three है in this case that is zero, so जो J of D one comma D three will be zero. Okay, so इसका मतलब ये है कि डी वन और डी टू जो हैं वो आपस में सिमिलर हैं, डी वन और डी थ्री में बिल्कुल कोई सिमिलैरिटी नहीं है। तो what about D two and D three? अगर मैं आपको ये कहूँ कि मुझे आपने निकाल के देनी है J of D two and D three, तो ये निकाल लेंगे?
इन दो की आपस में।
जी सर ज़ीरो ही आंसर।
जी देख लीजिएगा आप इसको एक दफ़ा कैलकुलेट कर लीजिएगा ताकि ये प्रैक्टिस हो जाए आपकी। ओके आई होप आपको Jaccard Coefficient की समझ आ गई। तो आपने याद रखना है, आपको यहाँ पर गिवन होगा कि आपने बायग्राम लेने हैं, यूनिग्राम लेने हैं, ट्राइग्राम लेनी है कि क्या करना है, और उस हिसाब से आपने ये जो है वो जो कैलकुलेशंस करनी है, ठीक है।
जी सर।
ओके राइट, तो ये हमने बात की है। एक और एग्जांपल जी यहाँ पर गिवन है, so that you can practice. तो ये दो डॉक्यूमेंट ये यहाँ पर गिवन है। What is the document match score that Jaccard coefficient? Again आपने जैकार्ड ही यूज करना है। Each of the documents query जो है नोट कीजिएगा, ये डी वन आपकी समझिए ये है, डी टू हमारे पास ये है, डी थ्री हमारे पास ये है। हमने जे ऑफ uh, निकालना है इसमें डी वन का डी टू के साथ, और हमने जे निकालना है डी वन का ही डी थ्री के साथ, क्योंकि क्वारी दी हुई है। हमने इस क्वारी को इस डॉक्यूमेंट के साथ या इस डॉक्यूमेंट के साथ हमने देखना है कि कौन सा ज़्यादा मैच करता है। तो आइडियाज़ ऑफ मार्च क्वारी है, और डॉक्यूमेंट वन है सीजर डाइड इन मार्च, और डॉक्यूमेंट टू है द लॉन्ग मार्च। तो आई होप ये भी आप कर लेंगे। Again this is your homework, कर लेंगे ना?
जी सर कर लेंगे।
जी सर।
ठीक है, कोई क्वेश्चन बेटा यहाँ पर? तो अभी तक हमने बेटा दो सिमिलैरिटी मेजर्स देखे, एक एक कोसाइन सिमिलैरिटी मेजर देखा है और एक जैक जैकार्ड्स कोएफिशिएंट देखा है।
No sir.
दोनों वैसे जो हैं वो क्वाइट सिंपल है, ऑल्दो कि जो कोसाइन सिमिलैरिटी है वो पूरे के पूरे डेटा को जो है यूँ समझिएगा वो यूज़ करता है और फिर एक हमें कैलकुलेशन करके देता है। तो ये जो जैकार्ड है ये आ, पूरे डेटा को इन अ सेंस इस सेंस में यूज़ करता ही नहीं है, क्योंकि ये इंटरसेक्शन निकालता है और अगर इंटरसेक्शन में कुछ भी ना हो तो इसका स्कोर जो है वो ज़ीरो आता है। तो ये इनफैक्ट वहाँ पर फेल हो जाएगा कि अगर यूँ समझिएगा कि बहुत कम सिमिलैरिटी अगर डॉक्यूमेंट्स में हो तो Jaccard Coefficient वहाँ पर जज करने में जो है वो आ, मतलब वहाँ पर ठीक नहीं रहेगा। तो आगे चलते हैं जी। Issues with Jaccard with scoring, ये नोट कीजिएगा। It does not consider term frequency, how many times a term occurs in a document. ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होती है कि आ, अगर एक नोट कीजिएगा एक चीज़ बार बार रिपीट हो रही है एक डॉक्यूमेंट में, कॉमन आ रही है, तो Jaccard Coefficient उस चीज़ को इग्नोर कर देता है, ये जो है वो आ, उसको कंसिडर नहीं करता। रेयर आइटम्स, रेयर टर्म्स या रेयर वैल्यूज जो हैं in a collection are more informative than frequent terms. ये इस्टेब्लिश फैक्ट है कि जो कॉमनली जो वर्ड यूज़ होते हैं उनकी वैल्यू इतनी नहीं होती है, लेकिन जो वर्ड्स बहुत रेयर यूज़ होते हैं उनकी हमेशा टेक्स्ट में वैल्यूज ज़्यादा होती है।
And Jaccard does not consider this information. तो ये इसकी वीकनेसेस हैं। Uh, जो इससे पहले हमने देखा था cosine similarity measure, that is definitely better than this Jaccard coefficient. ठीक है जी बेटा, एनी क्वेश्चंस? जी बेटा कोई क्वेश्चन है तो बताएं। Okay, next similarity measure is TF-IDF, और ये आपने शायद वर्ड बहुत ज़्यादा सुना होगा, बहुत कॉमन है ये इन प्रैक्टिस। टर्म फ्रीक्वेंसी और इनवर्स डॉक्यूमेंट फ्रीक्वेंसी। ओके, तो TF-IDF short for term frequency और इनवर्स डॉक्यूमेंट फ्रीक्वेंसी IDF। ठीक है, ये होता क्या है? This is also a numeric measure, number होता है जी ये, that is used to score the importance of a word in a document based on how often did it appear in that document and a given collection of documents. तो बेसिकली ये किसी एक वर्ड की इंपॉर्टेंस को चेक करता है कि वो वर्ड कितनी दफ़ा किसी एक डॉक्यूमेंट में या अगर एक से ज़्यादा डॉक्यूमेंट में आया तो उसकी वो जो है वो इंपॉर्टेंस को या सिमिलैरिटी को चेक करता है। The intuition for this measure is, जो आइडिया है इसका वो ये है, if a word appears frequently in a document then it should be important and we should give that word a high score. Okay, अगर ज़्यादा वर्ड आ रहा है तो उसको हाई स्कोर मिलना चाहिए। But if a word appears in too many other too many other documents, it's probably not a unique identifier. अगर एक वर्ड एक डॉक्यूमेंट में ज़्यादा मर्तबा आ रहा है तो वो फिर वर्ड इंपॉर्टेंट होगा, लेकिन अगर बहुत सारे कोई वर्ड है और वो बहुत सारी डॉक्यूमेंट्स में जो है वो ज़्यादा फ्रीक्वेंटली आ रहा है, इसका मतलब है वो इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट वर्ड नहीं होगा और जो उसको फिर हमें लोअर स्कोर जो है वो देना चाहिए। तो यही इस बिहाइंड जिसे कहते हैं इस मेजर का जो है वो जो मेन आइडिया है वो ये है। इसका जो मैथ फार्मूला है TF-IDF calculate कैसे करते हैं, T D and D, where T is the term जो आ रही है, जो वर्ड है जिसको हम चेक करना चाह रहे हैं, डी वो एक डॉक्यूमेंट है जिसमें से चेक करना चाह रहे हैं, and D capital D is the collection of documents जो कि पूरे कॉर्पस में हमारे पास हैं। तो इसको TF-IDF जो है अभी हम इनको वन बाय वन ब्रेक करते हैं और इसकी एग्जांपल देखते हैं ताकि आपको ये कैलकुलेट करना आ जाएगा। तो पहले हम इसमें से TF निकालेंगे, T और D का कैलकुलेट करेंगे, फिर हम IDF calculate करेंगे T और D capital D का, और जब ये हमारे पास दोनों आ जाएंगे तो हम फिर इन दोनों को आपस में मल्टीप्लाई कर देंगे और वो वैल्यू हमारे पास आ जाएगी TF-IDF।
Okay, so how do we calculate this term frequency? पहले हम टीएफ की बात करते हैं जी। In the case of term frequency, TF ये वाली जो होती है, the simplest choice is use the raw count of a term in a document. हम सिर्फ काउंट कर लेंगे जी, ये आसान तरीन तरीका जो है इसका वो ये है, जैसे हम प्रीवियसली करते आ रहे हैं, हम काउंटिंग काउंटिंग कर लेंगे जी, कोई टर्म की, कोई वर्ड की। That is the number of times the term T occurs in document D. कि एक जो वर्ड है टी, वो कितना एक ही डॉक्यूमेंट डी में कितने दफा आया। If we denote the raw count by F of T D, then the simplest T F scheme is, जो है वो सिंपल जो है वो काउंटिंग कर लें तो वो भी आ जाएगी। यानी जो टी एफ जो होगा इस केस में अगर हम काउंट कर रहे हैं किसी वर्ड को तो वो सिंपली काउंट के बराबर होगा। जी बेटा, कोई क्वेश्चन है तो बताइए यहाँ पर।
No sir.
Okay, तो हम कोशिश करते हैं कि नमाज तक जो है, नमाज की ब्रेक हम करेंगे जी पाँच बज के चालीस मिनट पे। तो पाँच बज के चालीस मिनट तक जो है वो हम इस टॉपिक को कोशिश करते हैं कंप्लीट करने की, और उसके बाद जी हम ट्वेंटी मिनट्स की ब्रेक करेंगे, हम इंशाल्लाह छः बजे दोबारा रिज्यूम करेंगे। ओके
जी सर।
जी, तो अब नोट कीजिएगा जो हमने अभी देखा है कि टी एफ जो है टर्म फ्रीक्वेंसी, वो करनी ये है कि जो वर्ड हम जिसको ढूंढ रहे हैं, जिसकी बात हो रही है, जो ऑफ इंटरेस्ट है, उसकी उस डॉक्यूमेंट में फ्रीक्वेंसी काउंट कर लेंगे और वही उसकी टी एफ बन जाएगी। अब I D F कैसे काउंट होता है या कैसे कैलकुलेट करते हैं इनवर्स डॉक्यूमेंट फ्रीक्वेंसी जो है, <clears throat> is how much information the word provides. Okay, क्या वो कॉमन है या रेयर है among across all the documents. तो ये लॉगरिथमिकली स्केल्ड होता है, inverse fraction of the documents, note कीजिएगा, that contain the word obtained by dividing the total number of documents by the number of documents containing the term and then taking the logarithm of that quotient. तो बेसिकली होगा क्या, नोट कीजिएगा, ये वाला फार्मूला है जी इसका आईडीएफ निकालने का। हम लोगैरिथम लेंगे किसका, the total number of documents का, dividing the total number of documents by the जो है वो डी, कैपिटल डी नोट कीजिएगा, डिवाइड कर देंगे जी उन डॉक्यूमेंट्स के ऊपर जिनके अंदर जो टर्म है, जो वर्ड है वो आया। नोट कीजिएगा T I belongs to D J से मुराद क्या है कि हमने सिर्फ वो वाले डॉक्यूमेंट्स लेने हैं जिनमें वो टर्म आ रही है। अगर कोई ऐसा डॉक्यूमेंट है जिसमें टर्म एग्जिस्ट नहीं करती है तो हम उसे इंक्लूड नहीं करेंगे। ओके, तो यहाँ पर हम टोटल नंबर ऑफ डॉक्यूमेंट्स ले लेंगे जी, जो भी टोटल नंबर ऑफ हैं कॉर्पस में डॉक्यूमेंट्स हैं हम उनका काउंट ले लेंगे नीचे, लेकिन उसको डिवाइड करेंगे सिर्फ उन उन डॉक्यूमेंट्स के साथ जिनमें कोई वो term containing, the documents containing the term, and इस रेशो का फिर हम लॉग ले लेंगे जी, लॉगरिथम ले लेंगे और वो हमारे पास बन जाएगा आईडीएफ।
Now let's see an example. जी बेटा, यहाँ तक कोई क्वेश्चन तो नहीं है?
नहीं sir.
Okay, so suppose that कि we have two documents. Again ये उनकी, uh, वही फ्रीक्वेंसी जो वर्ड फ्रीक्वेंसी टेबल है, यहाँ पर टर्म का मतलब है वर्ड और टर्म काउंट का मतलब है फ्रीक्वेंसी। तो नोट कीजिएगा डॉक्यूमेंट वन में दिस इज अ सैंपल, तो दिस इज ए जो है वो दो दफ़ा आया हुआ है और सैंपल जो है वो वन टाइम आया है। एंड सिमिलरली हमारे पास एक और डॉक्यूमेंट है दिस इज अनदर एग्जाम्पल, और जिसके अंदर, uh, वन दिस वन है, इज वन है, अनदर टू टाइम है, एग्जाम्पल थ्री टाइम है। ठीक है, uh, नोट कीजिएगा, ये यानी बता ये रहे हैं डॉक्यूमेंट के अंदर कि उसके अंदर ये चार वर्ड्स हैं। फॉर एग्जांपल किसी एक डॉक्यूमेंट में ओनली जो वर्ड्स हैं वो ये फोर हैं, लेकिन फोर के आने की फ्रीक्वेंसी देख लीजिए उस डॉक्यूमेंट में दिस वन टाइम है, इज वन टाइम है, अनदर टू टाइम है और एग्जाम्पल थ्री टाइम। ठीक है, आई होप आप ये, ये समझ रहे हैं कि ये क्या लिखा है। जैसे टू ए टू टाइम आ रहा है, आप कहेंगे दिस इज ए सैंपल, तो उसमें तो ए वन टाइम है। नो, इस डॉक्यूमेंट में कोई और वर्ड ए है वो भी एक दफा आया हुआ है। ठीक है, सो लेट्स सपोज कि वी हैव टू डॉक्यूमेंट्स जिनकी जो टर्म और टर्म काउंट्स हैं वो ये हैं। जी, अब इसका टीएफ निकालते हैं पहले, क्योंकि, आ, टीएफ निकालेंगे तो हम आईडीएफ निकाल सकते हैं। ओके, तो टर-, जो टर्म फ्रीक्वेंसी होगी सबसे पहले, लेट्स सपोज कि अगर हम दिस की, आ, निकालना चाह रहे हैं फॉर ईच डॉक्यूमेंट, ठीक है, तो वो कैसे निकालेंगे? नोट कीजिएगा, ये TF of this comma D one, यानी हमने निकालना है दिस का, गौर से देखो, दिस की डी वन डॉक्यूमेंट, दिस की हम निकालना चाहते हैं, अ, term frequency in document one, D one, तो वो आपने गौर से देखना है। तो, अ, हमारे पास दिस की जो फ्रीक्वेंसी है, ये टी एफ कैसे निकालते थे जी? अगर हमने दिस की निकालनी है, आ, इसके अंदर फ्रीक्वेंसी, तो कैसे निकालेंगे एक डॉक्यूमेंट के अंदर? ये डॉक्यूमेंट है जी, टोटल हमारे पास क्या है जी, इधर नंबर ऑफ वर्ड्स कितने हैं? फाइव। इधर टोटल नंबर ऑफ वर्ड्स कितने हैं जी?
सेवन। तो हम क्या करेंगे कि अगर हमने दिस की निकालनी है फ्रीक्वेंसी या नोट कीजिएगा प्रोबेबिलिटी निकालनी है, तो वो क्या हो जाएगी वन ओवर फाइव। ओके, तो इसकी जो टर्म फ्रीक्वेंसी है नोट कीजिएगा, in each document the word this appears once, but as the document 2 has more words its relative frequency is smaller. वो वही बात है ना, वो वन ओवर सेवन होगा। तो ये गौर से देखिएगा, TF of this in the document D1, that is 1 over 5. 1 is the frequency of this divided by जो total number of words in document D1 है वो 5 है, तो ये आ जाएगी 0.2। और इसी तरह से अगर हम दिस की D2 में कैलकुलेट करना चाहते हैं, D2 note कीजिएगा, सेकंड डॉक्यूमेंट है, 7 टोटल वर्ड्स हैं, तो उसमें भी दिस की फ्रीक्वेंसी जो है वो 1 ही है। तो यहाँ पर जो हमारे पास रिलेटिव फ्रीक्वेंसी बनेगी इसकी वो कम होगी, because के हम 1 को 7 पे डिवाइड कर रहे हैं। तो I hope अब आपको TF निकालना जो है वो पता चल गया। अब टर्म फ्रीक्वेंसी अब आपको पता चल गया कि कैसे निकालते हैं। जी बेटा, any questions?
Sir.
Okay, now let's see कि इसका IDF कैसे निकालेंगे। ठीक है, an IDF is constant per corpus and accounts for the ratio of documents. वही बात आ गई, that includes the word this. अब हमने देखना है कि कितनी डॉक्यूमेंट्स में वर्ड दिस आया है। ठीक है, we have a corpus of 2 documents, total number of documents हमारे पास 2 हैं, याद रखिएगा। हम IDF निकाल रहे हैं जी दिस का, comma D, D is the total number of documents. और जो फॉर्मूला याद रखिए वो ये था कि हमें चाहिए total number of documents divided by those documents जिसके अंदर वो वर्ड आया है। अब यहाँ पर आप देखोगे कि टोटल नंबर ऑफ डॉक्यूमेंट्स हमारे पास कैपिटल डी जो है वो 2 है, और दिस का वर्ड कितनी डॉक्यूमेंट्स में है, दिस का वर्ड गौर से देखो, दिस दोनों डॉक्यूमेंट में आ रहा है, तो वी हैव 2 डॉक्यूमेंट्स जिसमें दिस है, तो इट मीन्स ये होगा टू बाई टू जो कि आंसर होता है 1, और जब आप उसका लॉग ऑफ 1 लेंगे तो that would be 0। Okay, तो इसका IDF आ गया जी 0। अब जाहिर है आ, अगर आप I T F, IDF निकालना चाहते हैं अब आप, और जाहिर है हमने करना क्या है कि हमने इन दोनों को आपस में मल्टीप्लाई कर देना, ठीक है। तो हम करेंगे क्या, जैसे दिस डी वन और डी का जो होगा वो ये होगा कि 0.2 मल्टीप्लाइड बाय 0, तो जाहिर है 0, और दूसरे का भी जो TF-IDF है वो भी 0 ही होगा, ठीक है।
इसका मतलब क्या है? जब TF-IDF zero आ रहा है किसी चीज का, इसका मतलब क्या है? TF-IDF zero for the word this, which implies that the word is not very informative. Why? Because it appears in all documents. तो ऐसा वर्ड जो ज्यादा हर एक डॉक्यूमेंट में आ रहा है, that is not that useful. तो इसका मतलब ये होता है कि हमें शायद ये वर्ड को एक्सक्लूड कर देना चाहिए, निकाल देना चाहिए, इसके ऊपर इसको इंक्लूड ही नहीं करना चाहिए अपनी कैलकुलेशंस में, ठीक है, क्योंकि ये कॉमन वर्ड है और जो कॉमन वर्ड हैं वो हम देखेंगे जिनको हम स्टॉप वर्ड्स भी कहते हैं। स्टॉप वर्ड्स को हम नॉर्मली जो है वो कैलकुलेशन में से रिमूव कर देते हैं। वाई? बिकॉज उनकी जो सिमिलैरिटी मेजर, क्योंकि वो हर जगह पाए जाते हैं तो उसकी वजह से वो सिमिलैरिटी मेजर का सत्यानाश कर देते हैं। जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं कि TF-IDF जो है वो जीरो आ रहा है for both cases, which is not very useful measure. अब दोनों की वैल्यू जीरो है, आप क्या कहेंगे इसके बारे में, ठीक है ना। यहाँ तो कोई वैल्यूज में डिफरेंस आए तो फिर भी हम कुछ बता सकें, लेकिन क्योंकि दोनों वैल्यू सेम है, जीरो है, तो दैट इज नॉट दैट जिसे कहते हैं important information for us to make any decision. So it means that कि हमें दिस को वो वो वर्ड जो कि कॉमन होता है इन ऑल डॉक्यूमेंट्स, उनको वैसे एक्सक्लूड कर देना चाहिए। जी बेटा, आई होप आपको TF-IDF की समझ आ गई होगी, कैलकुलेशन कैसे करते हैं। जी बेटा, कोई क्वेश्चन?
नहीं sir.
Alright, so the word example is more interesting. It occurs three times but only in this second document. अगर हम देख लें जाके तो एग्जाम्पल जैसे नोट कीजिएगा तो फर्स्ट, फर्स्ट डॉक्यूमेंट में एग्जाम्पल जो है वो है ही नहीं, सेकंड जो डॉक्यूमेंट है उसमें एग्जाम्पल जो है वो थ्री टाइम आ रहा है। तो इसका टीएफ, इसका अच्छा से पहले हमने टीएफ निकालना है with the document D one. हमें पता है कि डॉक्यूमेंट डी वन में एग्जाम्पल है ही नहीं, तो zero frequency divided by total number of जो नंबर उसमें सॉरी वर्ड्स हैं, तो उसका आ जाएगा टीएफ जीरो आ जाएगा। लेकिन डी टू में क्योंकि वो थ्री टाइम्स आ रहा है तो three by seven zero point four two nine आएगा। इसी तरह से जो आईडीएफ आएगा इनका, जाहिर अब टीएफ आ गया हमारे पास, अब हम आईडीएफ कैलकुलेट कर सकते हैं। एग्जाम्पल का हमने आईडीएफ लेना है विद ऑल द डॉक्यूमेंट, तो हमारे पास याद रखिएगा दो डॉक्यूमेंट हैं जिसमें टोटल नंबर ऑफ डॉक्यूमेंट्स टू हैं, लेकिन वन डॉक्यूमेंट है जिसमें एग्जाम्पल एग्जिस्ट करता है। तो this is log of two over one जो कि हो जाएगा जीरो पॉइंट थ्री जीरो वन। अब यहाँ पर आप नोट करोगे कि दोनों में से TF-IDF जब हम कैलकुलेट करेंगे, जाहिर है इसका तो TF-IDF जो है वो जीरो आएगा इसके साथ, क्योंकि उसने मल्टीप्लाई होना है। ये देखें जैसे आप ये देख सकते हैं T F of example D one और I D F example D, तो ये तो ज़ीरो हो जाएगा सीधा सीधा। लेकिन जो नेक्स्ट है हमारे पास एग्जाम्पल ऑफ, अ, जो है डी टू के साथ, उसका जो T F I D F value है वो ज़ीरो पॉइंट वन टू नाइन आ रही है। ओके, तो इसका ये मतलब है कि अगर हम कोई ऐसा क्वेश्चन करते हैं दो डॉक्यूमेंट्स में जिनके, जिसके अंदर एग्जाम्पल का वर्ड आता हो, तो वो कौन सी डॉक्यूमेंट को रिट्रीव करेगा? जी, डी वन को कि डी टू को? डी टू को रिट्रीव करेगा जी, क्योंकि TF-IDF जो डी टू के साथ है वो ज़्यादा है, सिमिलरिटी ज़्यादा है उसकी। इसका मतलब है कि अगर हम कोई क्वेश्चन करते हैं जिसमें वर्ड टोकन एग्जाम्पल का हो, तो वो डी टू का डॉक्यूमेंट जो है वो रिटर्न होगा, डी वन का डॉक्यूमेंट रिटर्न नहीं होगा। तो अब आपको मेरे ख्याल में ये सारी बातें सुनने के बाद कुछ कुछ आइडिया हो जाना चाहिए कि ये जो रिट्रीवल होते हैं इंफॉर्मेशन रिट्रीवल सिस्टम्स, जैसे गूगल है फॉर एग्जांपल या विकीपीडिया है, ये किस तरीके से ये आपके क्वेश्चंस के आंसर दे रहे होते हैं। ऑल्दो कि this is very very simple, इतना आसान नहीं है उनका, उनको बहुत ही सोफिस्टिकेटेड एल्गोरिदम यूज करते हैं, लेकिन बिहाइंड द सीन जो आइडिया है वो सेम है कि सिमिलरिटी चेक करनी है। जी बेटा, एनी क्वेश्चन? जी ओके, सो अगर मैं आपसे ये कहूँ इसको आपने सॉल्व करना है, then this is again your homework. तो वैसे क्विज भी अगले हफ्ते कर लेते हैं और इसी में से कर लेते हैं ताकि आप तैयारी शारी करके आएं।